Good morning friends, welcome to my channel. जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज हमारा अंडमान में आखिरी दिन है। कल हम फ़्लाइट के लिए निकले ज़रूर थे, पर हमारी फ़्लाइट कैंसिल हो गई थी और आज की हमारी फ़्लाइट है और इसी के साथ हमारा अंडमान का ये सफ़र ख़त्म हो जाएगा। तो आज की ये खूबसूरत सी सुबह को मैं कैसे भूल सकती हूँ कैमरे में कैद करना, क्योंकि मेरे साथ साथ आप सबको भी पता चलेगा कि यहाँ की सुबह कितनी खूबसूरत होती है। जब आप सुबह उठ के एक खूबसूरत नीला नीले समंदर के बीच में हरे भरे पेड़ पौधों के बीच रहते हैं ना, तो आपका दिन बन जाता है, मन प्राण आत्मा सब खुश हो जाते हैं। तो हमने तो यहाँ पे बहुत एंजॉय कर रहे हैं, आप भी आएंगे तो आप भी यहाँ पे बहुत एंजॉय करेंगे। तो अब हम चलते हैं एयरपोर्ट के लिए, क्योंकि सुबह सुबह हमें रवाना होना है। हमारी जो फ़्लाइट है वो जल्दी ही है, तो हम जल्दी से निकल पड़े हैं फ़्लाइट के लिए। और अच्छा तो नहीं लग रहा है क्योंकि यहाँ से जाने का बिल्कुल भी दिल नहीं है, पर जाना तो पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं, पर हाँ खुश होके जाते हैं, ढेर सारी यादों को अपने दिल में कैद करके जाते हैं। तो हमारे बहुत जल्दी थी, इसलिए हम फटाफट से एयरपोर्ट आए और एयरपोर्ट आने के बाद हमारा सब कुछ ये हो चुका था। हमने बस फ़्लाइट में हम बैठ चुके हैं और हमारी जो फ़्लाइट है वह उड़ान भरने के लिए तैयार है। और इसी के साथ एक बार फिर मैं भी उड़ान भरने के लिए तैयार हूँ। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि इसी के साथ मुझे भी एक नई उड़ान भरने है और आप सब मुझे सपोर्ट करेंगे तो मेरा चैनल भी एक नई उड़ान भरेगा और सफलता की ऊंचाइयों को ज़रूर छुएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप भी रहिए मेरे साथ। तो हम पहुंच चुके हैं एयरपोर्ट और अब हम एयरपोर्ट से निकलने वाले हैं। बहुत सुबह सुबह जल्दी जल्दी में निकली हूँ, तो इसीलिए चेहरे पे ध्यान मत दीजिएगा, वीडियो पे ध्यान दीजिए, क्योंकि छोटे बच्चे के लेकर वीडियो शूट करना ना बहुत टफ होता है। उसके बाद एडिटिंग करना ये सब बहुत ज़्यादा टफ होता है। इसलिए तो कहती हूँ कि आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी जो मेहनत है वो बेकार नहीं जाए और मैं मोटिवेट होती रहूँ। तो जब मैं यहाँ पे आई ना, तो यहाँ पे स्पेशली मेंशन किया हुआ था कि आप अंडमान से कुछ भी लेके नहीं जा सकते हैं, और अगर आप यहाँ कुछ लेके आए हैं, जैसे समुद्र के किनारे में जो पत्थर होती है, सीप होती है, अगर आप वो लाए हैं तो आप यहाँ डस्टबिन है वहाँ आप रख के चले जाइए, क्योंकि यहाँ की जो खूबसूरती है वह इन पत्थरों से है, यहाँ के सीप से है, यहाँ की जो वाटर एनिमल्स है उनसे है। और अगर कोई भी इन चीज़ों को उठा के ले के जाता है तो यहाँ की खूबसूरती बरकरार नहीं रह पाएगी। इसीलिए यहाँ अच्छे से दे दिया गया है कि आप कोई भी चीज़ यहाँ से उठा के ना ले जाएं। हाँ, अगर आप कोई चीज़ ख़रीद के ले जा रहे हैं तो आपके पास रसीद होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके पास रसीद नहीं है, इसका मतलब है कि आप यहाँ से वो चीज़ बिना परमिशन के लेके जा रहे हैं। तो इसीलिए कोई चीज़ ख़रीदें तो रसीद ज़रूर लें। फिर हमने यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं हमारी फ़्लाइट का, तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो दीवारें हैं ना, कांच है, वो सब साफ़ की जा रही है। इसे यहाँ पे प्रतिदिन ऐसे साफ़ किया जाता है क्योंकि यहाँ के एक चीज़ है कि यहाँ का जो वेदर है ना, शाम के समय बहुत कभी-कभी यहाँ तो ऐसा मौसम है कि कभी भी बारिश हो जाती है, चाहे सुबह हो या शाम हो। लेकिन शाम के समय जो यहाँ का वेदर है वो मोस्ट ऑफ क्लाउडी होता है या बारिश हो जाती है। इसी की वजह से जो यहाँ की फ़्लाइट है ना वो बारह बजे तक ही होती है, मतलब बारह से एक बजे तक ही आपको लास्ट फ़्लाइट मिलती है और उसके बाद आपको फिर कोई फ़्लाइट यहाँ से नहीं जाती है क्योंकि यहाँ का जो वेदर है वो ठीक नहीं रहता है शाम के समय, इसीलिए। तो हम भी सोचे बोर हो रहे हैं तो देखते हैं क्या कर रहे हैं। तो बैठे बैठे हमने भी सोचा चलो वीडियो बनाती हूँ, क्या करो हम। तो बच्चे अलग परेशान कर रहे हैं, वो तो बस दौड़ रहे हैं और ये इतना स्लिपरी है ना कि डर भी लग रहा है कि बच्चे कहीं गिर ना जाएं। पर बच्चे तो बच्चे हैं, वो कहाँ मानते हैं, उनकी तो अपनी अलग ही मस्ती होती है। वैसे सही है, बच्चों से हमें सीखना चाहिए कि चाहे कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, हमेशा मस्ती में रहना चाहिए। इसीलिए तो कहते हैं कि आग लगे बस्ती में, अपन रहो मस्ती में। मतलब लाइफ को मस्त एंजॉय करिए, फुल ऑन एंजॉय करिए। तो आ, मेरे साथ साथ बहुत सारे यात्री यहाँ पे वेट कर रहे हैं जिनकी जो फ़्लाइट थी वो कैंसिल हो चुकी थी और पता नहीं आज वो सेम फ़्लाइट के लिए बोल रहे थे, बट क्योंकि हमें जल्दी थी इसलिए हमने दूसरी फ़्लाइट बुक कर ली है। तो अभी तो हमारी फ़्लाइट आई नहीं है, तो मैंने सोचा चलो मैं थोड़ा सा राउंड लगा लेती हूँ। कल तो थोड़ा सा राउंड लगा पाई, वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड थी, बहुत ज़्यादा टायर्ड थी। तो आज सोची चलो बच्चा हुआ वीडियो जो है थोड़ा बहुत आज शूट कर लेती हूँ। तो आज हम एयरपोर्ट में घूमते घूमते जो यहाँ पे एक चीज़ थी कि वो चाइल्ड केयर रूम था कि अगर बेबी ज़्यादा परेशान हो रहे हो या थक रहे हो या भीड़ भाड़ में इरिटेट हो रहे हो तो इरिटेशन ना हो उन्हें और वो थोड़ा कंफर्टेबल फील करे, इसके लिए यहाँ पे एक चाइल्ड केयर रूम है जहाँ पे आप बेबी को फीड करा सकते हो, खाना खिला सकते हो, सुला सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छी सुविधा उन्होंने दी है। तो ये देखिए यहाँ पे एक कमरा है, आप देख सकते हो।
और जिसको मैंने फिर से खोला और ये कमरे के अंदर फिर वॉशरूम भी अलग है बेबी के लिए, जहाँ पे आप बेबी को अगर चाहे तो बात करा सकते हो या फिर पैम्पर्स वगैरह चेंज कर सकते हो। तो इसके लिए आप यहाँ पे देख सकती है रूम कितना अच्छा है, छोटे बेबी के लिए बहुत अच्छा कंफर्टेबल है। तो आ, मैंने तो सूट कर लिया है। अब हम चलते हैं सुंदर सुंदर फ़्लाइट्स को देखते हुए, क्योंकि इन्हें नज़दीक से देखने का जो अपना एक अलग ही अनुभव है। फ़ोन पे छोटे दिखते हैं बट सामने से ये कितने ज़्यादा बड़े दिखते हैं, कितने ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। और वास्तव में मानना पड़ेगा इनके कारीगर को जिन्होंने इतने अच्छे अच्छे इन्वेंशन की है, तो सही है। तो हम तो इंडिगो से आए थे और अब हम जा रहे हैं। ये जो हमारी फ़्लाइट है वो एयर इंडिया है। तो अभी हम हमारी जो फ़्लाइट है वो उड़ने वाली है और इसी के साथ हम भी उड़ने वाले हैं। तो वेट कर रहे हैं हम फ़्लाइट के उड़ने का। तो अब फाइनली हम बैठ गए हैं। तो हमें यहाँ पे रक्षा जैकेट दे दिया गया कि बाई चांस अगर वेदर ख़राब हो, क्योंकि जब हम आए थे तो वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब था और उस वक्त बार बार अनाउंस किया जा रहा था कि वेदर ख़राब है, आप लोग सीट बेल्ट बांध लीजिए, अपना सेफ्टी ये करिए, जो सेफ्टी मेज़रमेंट सेफ्टी टूल्स था। और यहाँ पे बाबू के लिए, मुझे छोटी बाबू है तो उसके लिए एक पिलो भी दिया गया था जो कि बहुत कंफर्ट था इसके लिए। तो इसलिए मुझे ये बहुत अच्छा यहाँ पे लगा कि सबका यहाँ पे बहुत ख़ास ख्याल रखा जाता है। और इसीलिए हमने बच्चे तो शरारत करते रहते हैं, फिर इसीलिए हमने, बाबू तो सो नहीं रही थी लेकिन वो ज़्यादातर ट्रैवल में सो जाती है, चाहे आप बाइक में जा रहे हो, कार पे जा रहे हो, ट्रेन से जा रहे हो, बस से जा रहे हो, फ़्लाइट से जा रहे हो, उसको नींद बहुत ज़्यादा आती है जर्नी में। तो अभी यहाँ पे सेफ्टी मेज़रमेंट जो है आपको बताया जा रहा है कि कोई परेशानी आई ये तो आपको कैसे यहाँ से जंप करना है, <laughs> पैराशूट लगाना है, जंप नहीं करना है। तो यही सेफ्टी मेज़रमेंट जो है वो बता रहे हैं। क्या मैं बताऊँ। और उसके बाद यहाँ पे जो आ, कैसे क्या करना है यहाँ पे अलग से दे दिया गया है कि अगर आपको कैसे मास्क लगाना है, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो तो या फिर यहाँ से छोटे जो बच्चे होते हैं उन्हें अगर सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, क्योंकि ऊंचाई पे जो है हवा कम हो जाती है, तो उसके लिए आप कैसे बच सकते हैं उसके लिए भी यहाँ पे दिया हुआ रहता है। तो उसको कैसे आपको फेस पे लगाना है इस तरह की। तो भगवान की कृपा है कि जब हम आए तो ऐसा कोई सिचुएशन नहीं था। हाँ, वेदर ख़राब ज़रूर था जिसकी वजह से बार बार अनाउंसमेंट किया जा रहा था, तो मन में थोड़ा सा डर लग रहा था, पर भगवान जी पे पूरा विश्वास था कि हम निकले हैं तो रास्ते में निकले हैं तो मंजिल तक ज़रूर पहुंचेंगे। तो अचानक से इन सब चीज़ों को देखती हूँ ना तो दिमाग में एक बात आती है कि जो ये फ़्लाइट लेके जा रहे हैं, जो पायलट हैं, हम उन्हें नहीं पहचानते हैं, बट हम उन्हें नहीं पहचानने के बावजूद भी उन पे इतना भरोसा करते हैं कि वह हमें हमारे गंतव्य स्थान तक पहुंचा ही देंगे, क्योंकि वो हमें हमारी मंजिल तक पहुंचा ही देंगे। इसी विश्वास के साथ हम किसी भी ऑटो में, बस में, ट्रेन में, कार कार में और फ़्लाइट पर ट्रैवल करते हैं। बट अगर हम ज़िंदगी में यही विश्वास भगवान पे करें, यही भरोसा भगवान पे करें कि वह हमें हमारी मंजिल तक ज़रूर पहुंचा देंगे और हम अपनी ये जो लाइफ की जर्नी है उस पर बैठ जाएं, तो फिर आपकी जो जर्नी है ना वह कंफर्टेबल हो जाती है और आप टेंशन फ्री होके जर्नी का आनंद ले पाते हैं। अगर विश्वास नहीं करेंगे तो फिर आपको डर बना रहेगा कि पता नहीं कैसा होगा मेरा भविष्य, आने वाला कल कैसा होगा। लेकिन अगर भगवान पे विश्वास करके आगे बढ़ेंगे तो आपकी जो जर्नी है ना वो बहुत खूबसूरत हो जाएगी, मेरी जर्नी की तरह, मेरी लाइफ की तरह। तो अगर आपको अपनी ज़िंदगी, आपकी जर्नी, आपकी लाइफ की जर्नी अच्छी करनी है तो भगवान पे विश्वास करना छोड़ कर लीजिए और अपने आप पे जो चिंता होती है ना, चिंता करना छोड़ दीजिए। बस भगवान पे भरोसा करना सीखिए, अपने आप को चिंता मुक्त करिए और tension free, stress free life जिए। आपकी लाइफ में कोई भी ट्रबल हो तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपको उसका सॉल्यूशन बताऊंगी और आप उस उपाय को करने के बाद आपकी लाइफ की जितने भी ट्रबल्स हैं ना वो सब ख़त्म हो जाएंगे। तो चलिए, फ़िलहाल मेरी लाइफ में कोई ट्रबल नहीं है, अभी मैं ट्रैवल कर रही हूँ। तो आ, हम आसमान में, खुले आसमान में उड़ रहे हैं और इतना अच्छा लग रहा है बादलों के बीच में, मैं क्या ही बताऊं। ऐसा लग रहा है कि जैसे चारों तरफ कॉटन बिछे हुए हैं और मैं कॉटन कैंडी के बीच में उस तरह, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। और यहाँ से नीचे भी दिख रहे हैं। तभी हमारे पास आ गया खाना, तो वो हमें यहाँ पे खाना देके गए हैं वो। यहाँ पे जो सर्विस है तो खाने में क्या क्या ये थोड़ा हम देख लेते हैं। यहाँ पे दही है, इसमें स्पून वगैरह है, एक बॉटल वाटर है और इसमें सैंडविच है और इसमें और भी कुछ, हाँ और क्या है इसमें, तो ये मुझे खोल के देखना पड़ेगा तो मैं बताऊंगी क्या है इसमें, क्यों मैंने उधर देखा खोले हुए थी इसलिए मैंने बता दिया। आप सोच रहे होंगे कि मुझे कैसे पता है इसमें क्या है क्या है, तो इसमें ये सब है, तो अच्छा है। अभी तो मैंने खाना खाया नहीं है क्योंकि मुझे तो खाना खाया नहीं जाता है, ऐसे ही मुझे थोड़ा चक्कर चक्कर आ रहा है और पता नहीं मैं ये पूरी की पूरी वीडियो कैसे शूट करूँगी क्योंकि आ, मुझे चक्कर से आ रहे हैं, मतलब थोड़ा अनकंफर्ट फील कर रही हूँ। लास्ट टाइम तो जब मैं यहाँ जब गए थे हम अंडमान तब तो मुझे वॉमिटिंग भी हुई थी, बट अभी तक तो नहीं हुई, इसलिए मैं वीडियो शूट कर पा रही हूँ। और अगर आगे हुआ तो पता नहीं शायद मैं वीडियो भी ना शूट कर पाऊँ, बट कोई नहीं, मैं इतनी मेहनत करती हूँ, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए हम देख रहे हैं आप सब यहाँ पे खा रहे हैं, सिर्फ मैं ही नहीं खा रही क्योंकि मेरा बिल्कुल भी मन नहीं खाने का। मेरी बाबू तो सो गई और उसे नींद आती ही है जर्नी में, मुझे तो नींद नहीं आ रही है बट अच्छा भी नहीं लग रहा है। मेरा भी मन कर रहा है कि मैं भी सो जाऊँ, बट वीडियो शूट करना भी ज़रूरी है क्योंकि जब आप खुद के लिए कुछ करते हैं ना तो आपको एक अलग सी फीलिंग आती है और ये वीडियो शूट करना, ये सब करना मुझे बहुत खुशी देती है कि मैं मैं ब्लॉग्स बना रही हूँ। एक अपने आप में एक अलग तरह की जो खुशी होती है खुद काम करने की, वो खुशी मुझे मिलती है। तो इसीलिए मैं बहुत मेहनत करती हूँ, खुद वीडियो शूट करती हूँ, एडिट करती हूँ, थंबनेल बनाती हूँ। इसीलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि प्लीज़ आप लोग मेरी मेहनत को समझिए और मुझे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो नीले नीले समंदर के बाद ये नीला नीला आसमान, ऐसा लग रहा है कि हम समंदर में ही वापस से जा रहे हैं, एकदम से समंदर जैसा ही फीलिंग आ रहा है और बिल्कुल वैसे ही अनुभव है। और अब फ़िलहाल हम पहुंच चुके हैं एयरपोर्ट पे और वेट कर रहे हैं अपने कैरी बैग का। तो अब हमारा जब बैग आ जाए एक बार तो हम यहाँ से निकल पड़े। फाइनली हमारा बैग आने वाला है और अब हम यहाँ से निकलेंगे। फिर अभी जाने में भी कितना टाइम लगेगा क्योंकि दो घंटा हमने फ़्लाइट पे आ, समय लगा। पर फ़्लाइट की एक बात अच्छी रही कि हमें आ, दो घंटे से पहले ही एक घंटा चालीस मिनट में हमें पहुंचा दिया गया। फ़्लाइट ऑन टाइम थी और बिफोर टाइम पहुंच गई, तो ये बहुत अच्छा हुआ क्योंकि हम बहुत ज़्यादा थक भी गए थे और आज जल्दी पहुंच गए तो अच्छा हुआ आज मुझे वॉमिटिंग नहीं हुई और मैं थोड़ा अच्छा फील कर रही हूँ। अब हम पहुंच चुके हैं कोलकाता का एयरपोर्ट। अब कोलकाता एयरपोर्ट से अब हमें जाना है घर, तो देखते हैं घर कैसे जाते हैं। हम ट्रेन से जाएंगे कि कार से जाएंगे कुछ पता नहीं है अभी।
बाकी सब फैमिली मेंबर डिसाइड करते हैं हम लोग किसमें जाना, जल्दी जिसमें पहुँचेंगे हम लोग उसी में जाएंगे। तो यहाँ देखिए डॉग्स भी जो है वो भी आराम से सो रहे हैं, उन्हें भी कहीं जाने की हड़बड़ी है नहीं, तो वो आराम से अपना नींद पूरा कर रहे हैं। उनको कोई मतलब नहीं है कि कौन कहाँ जा रहा है, कौन कहाँ आ रहा है। ये कोई बहुत रईस होंगे अपने पिछले जन्म में, इसीलिए इस जन्म में भी वो एयरपोर्ट के पास हैं और इनको ट्रैवलिंग पसंद होगा शायद। तो फाइनली हमारा जो डिसीजन था कि हम अब जाएंगे बाय कार चलेंगे, क्योंकि आ, सब इतने ज़्यादा अधिक थके हुए हैं तो ट्रेन से जा, सबने कहा कि ट्रेन से जाना नहीं होगा क्योंकि ट्रेन अभी है नहीं और उसके लिए हमें चार पाँच घंटे और वेट करना पड़ेगा, तो उतनी देर में तो हम घर पहुंच जाएंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पे कार बुक कर लिया और कार से अब हम निकल पड़े हैं अपने घर के लिए। रास्ता जो है अब बहुत लंबा लग रहा है क्योंकि थकावट इतनी अधिक हो रही है। सुबह सुबह हम निकले हैं और अब बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। अब मन कर रहा है कि कर कब मतलब कब पहुंचूँ मैं घर और कब थोड़ा सा रेस्ट करूँ। तो ये कोलकाता की सड़कों को पार करते हुए हम चलते हैं अपने घर की ओर। और जाते जाते मैं आप लोग से बता दूं कि ये जो अंडमान की कौन-कौन सी जगह ख़ास है, कौन-कौन सी जगह देखने लायक है, आप कितने दिन में अंडमान घूम सकते हैं। तो चलिए मैं बता दूं कि जब आप यहाँ से जाएंगे तो आपको सबसे पहले लेनी पड़ेगी फ़्लाइट। तो आपको फ़्लाइट से भी जा सकते हैं, क्रूज़ से भी जा सकते हैं। फ़्लाइट में आप दो घंटे में पहुँच जाएंगे। क्रूज़ जो आपको कोलकाता से जाएंगे तो आपको दो से तीन दिन का समय लगेगा। फ़्लाइट का जो आ, जो क्या मैं बताऊं कि फ़्लाइट में जब आप जाएंगे तो आपको दो घंटे का समय तो लगेगा, बट आपका जो बजट है वो आप आ, मतलब लगभग ठीक है, आप जा सकते हो। अगर आप पहले से टिकट कटा के रखते हैं तो आपको छः से सात हज़ार लगेगा। मगर अगर आप तुरंत टिकट करवाते हैं जैसे कि हमने कराया था तो आपको डबल से भी ज़्यादा लग जाएगा। ठीक है, और वहाँ आप घूम सकते हैं। सबसे पहले तो आप वहाँ पे पोर्ट ब्लेयर पहुँचेंगे जहाँ पे आप घूम सकते हैं। घूमने के लिए वहाँ पे एक्वेरियम है, वहाँ पे चिड़िया टापू है और सबसे पॉपुलर जो है वहाँ पे वो है सेलुलर जेल, जिसे देखने के लिए लोग दूर दूर से फॉरेन से भी आते हैं। काला पानी की सज़ा आपने बचपन में सुनी भी होगी, किताबों में पढ़ी भी होगी। तो काला पानी की सज़ा वाला जेल जो है वह सेलुलर जेल अंडमान के पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। फिर वहाँ आप घूम लीजिए एक दिन और उसके बाद वहाँ से आप वहाँ एक बीच भी है, वहाँ पे बीच में जाने के बाद आप नेक्स्ट डे चले जाइए हैवलॉक। हैवलॉक में बहुत सुंदर सुंदर बीचेस हैं, राधानगर बीच हैं जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है, वर्ल्ड के फोर्थ एशिया में चौथे नंबर पे आता है अपनी खूबसूरती के कारण। हैवलॉक पे घूमने के बाद आप नील आइलैंड चले जाइएगा, वहाँ पे भी सनसेट पॉइंट है, नेचुरल ब्रीज़ है जो कि अपने आप में एक बहुत ही खूबसूरत है। इन सब का वीडियो भी मैं बनाई हूँ, ये मेरा सिक्स वीडियो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ डे का ब्लॉग वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा। और काला पानी की सज़ा वाला जो जेल है उसको मैंने स्पेशली एक अलग से वीडियो बनाया है, सेलुलर जेल, तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। मेरा एक प्लेलिस्ट है ब्लॉग का, तो आप उस पर जाइएगा और मैं कहाँ कहाँ घूमी हूँ, अंडमान है, तारापीठ है और भी जगह है जिसके बारे में मैंने ब्लॉग्स में डाला हुआ है, तो आप लोग प्लीज़ मेरी ब्लॉग को भी लाइक करिए ताकि आगे भी मैं ऐसे अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बना सकूँ। तो घर जाते जाते बहुत अधिक ट्रैफिक जाम है, हम बहुत थक गए हैं, रात हो रही है क्योंकि हमें सात आठ घंटे लग गए हैं कोलकाता से आते हुए, बहुत अधिक थक चुके हैं हम। और थकावट इतनी अधिक हो रही है कि अब मतलब मन कर रहा है कि जाके फटाफट से सो जाऊं, खाऊं पीऊँ, कुछ भी ना करूँ। तो आप लोग भी अगली ट्रिप ज़रूर बनाइएगा अंडमान का, क्योंकि सब बहुत खूबसूरत है, बहुत सुंदर है। तो अब हमारा सफ़र यही ख़त्म होता है, हम आ चुके हैं अपने घर। फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए।